तो आज है कडाके की सर्दी तो मैंने सोचा चलो को नया बनाते हैं तो यह आप देख रहे हैं यह गोवी है इसको मैंने अच्छे से साफ कर लिया है पानी में और मटर है और इसमें हम थोड़ी सी प्याज भी डालेंगे तो आप लोग बने रहिएगा फ्रेंड्स और मैंने उबाल ली ए अच्छे से इनको भी थोड़ा मिक्स करेंगे इसमैं तो अब लिए अबली मैंटरेंटैल औरही हम विसमें थोड़ा अब। जायके, मैंने बै के घुड़ा सब्सक्राइम मैं देखे,प्वन लिएगी, मैं ढूता इस बड़ाश दाल दिया है तोड़ा करीब 2-3 चम्मच टेस्ट बढ़ाने के लिए हम थोड़ी सी इस माथ भी डालें और थोड़ी सी अजवायन बहां बहां दालें में थोड़ी सी अजवाласт भी डालें यह पाचक होती है जले pak नहों अब इसमें डालेंगे नमक आप नमक अपने टेस्ट के अगोटिंग डालिए कम ज्यादा जितना भी आपको डालना है तो मैंने डेड़ चम्मच नमक डाला है इस छोटी खाने वाली चम्मच से और अब हम इसको मिक्स कर लेंगे बहुत अच्छे से थोड़ा सा पानी डालना पड़ेगा मुझे तो देखिए फ्रेंड्स हमने इसको गोल लिया है बहुत अच्छे से यह देखिए मिक्स हो गया है अब हम इसमें थोड़ी सी धनिया डालेंगे यह देखिए हमने धनिया भी डाल दिये और हमारी कड़ाई गरम हो चुकी है और अभी हम से कहेंगे पकोड़े गरमा गरम फ्रेंड्स थोड़ा सा टेस्ट बढ़ाने के लिए यह मैं मैगी मसाला जो उसमें निकलता है वो डाल रही हूं इससे थोड़ा अच्छा टेस्ट आ जाता है मैगी का और बने रहिएगा और प्लीज दPS चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और कमेंट करें तो अब अब हम पकोड़े शेकने चलते हैं यह देखिए और कड़ाके की सरदी में यह आप भी बनाइये और धरबानों को खिखला की खाये और आप भी खायेdır देखिए यह गोगी मैगी मिक्स पकोड़े हैं हम तो देखिए दोस्तों हमारे पकोड़ी स्थिक रहे हैं और बढ़िया गरमा गरम पकोड़े अभी निकलेंगे और खाकर आप भी बनाईए और खाकर मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए कैसा तेश्ट था मेगी गोवी के पकोड़ों का क्यूंकि सर्दी का मौसम है त तो प्लीज एक बार जरूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि हमारे मैगी गोवी मटरर के मिक्स पकोड़े कैसे लगे आप सबको तो यह देखिए दोस्तों हमारे पकोड़े सीख गए हैं अब हम यह निकाल लेते हैं जर्मा गरम पकोड़े तो यह देखिए दोस्तों तो अब हम यह खाने के लिए बिल्कुल रेडी है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट करें और वीडियो को शेयर करें और बने और देखते रहें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई